कोई भी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को दबाएँ। और दोस्तों, मैं राकेश उपाध्याय आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल में। आज मैं आपको एक फ़ोन की ऐसी ट्रिक बताने जा रहा हूं जिसके द्वारा आप एक फ़ोन की कॉल को दूसरे फ़ोन पर सुन सकते हैं, वो भी दूसरे को बिना बताए। अब देखिए, आपको करना क्या है, इसके लिए न किसी एप्लीकेशन की ज़रूरत है और न ही किसी अन्य सपोर्ट की ज़रूरत है। अगर ज़रूरत है तो आपको सिर्फ एक कोड डायल करना है अपने उस मोबाइल से, यानी कि उस मोबाइल से जिसकी कॉल ट्रांसफ़र करनी है, और वो नंबर डायल करना है जिस पर ट्रांसफ़र करनी है। तो आइए मैं आपको बताता हूँ। देखिए, सबसे पहले मैं ये खोल लेता हूँ और यहाँ पर मैं आपको, और ये मैंने खोला डायल पैड। अब आपको एक कोड डायल करना है यहाँ पर double star six two star. अब वो फ़ोन नंबर, यहाँ पर वो फ़ोन नंबर डालना है जिस पर ट्रांसफ़र करनी है, triple seven one zero eleven zero two four और हैश। अब यहाँ पर डायल करें। मेरे इस फ़ोन में दो नंबर हैं, एक जियो का और एयरटेल का। तो मैं जियो के नंबर को उस फ़ोन पर ट्रांसफ़र करता हूँ जो मैंने अभी डाला है। इससे मैं कॉल करूँगा और देखिए call forwarding registration was successful हो गया। अब अगर मैं इस कॉल पर, इस फ़ोन पर डायल करूँगा तो देखिए ये कॉल कहाँ जाती है, ये उस नंबर पर जाएगी जो नंबर मैंने अभी लिखा था। तो मैं आपको करके दिखाता हूँ ये सब। तो देखिए, अब मैं वो नंबर डायल करता हूँ, जियो का नंबर मेरा, जो कि मेरा इसी फ़ोन में पड़ा हुआ है। अब देखिए इसकी कॉल कहाँ जाती है। अब देखिए मैंने एक नंबर डायल किया तो आपसे पूछेगा वो कि ये नंबर आपको जियो से डायल करना है या एयरटेल से। मेरा जियो वाला नंबर है और एयरटेल से मैं डायल करूँगा उसको। देखिए अब मैं इसका स्पीकर ऑन कर देता हूँ।
आपकी कॉल अन्य नंबर पर फॉरवर्ड की जा रही है। Your call is being forwarded to another number.
तो देखिए दूसरी कॉल आ गई है दूसरे फ़ोन पर, यानी मेरे इस नंबर की कॉल दूसरे पर आ गई। तो इस तरह से आप किसी भी नंबर की कॉल को किसी दूसरे नंबर पर फॉरवर्ड कर सकते हैं, उसको पता भी नहीं पड़ेगा, आप सुन सकते हैं। ये आप कॉल, अगर आप इस कॉल फॉरवर्डिंग को हटाना चाहते हैं तो उसके लिए भी एक कोड है, मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए कोड है आपका double hash zero zero two hash, और उसी नंबर से डायल करें जिस नंबर को फॉरवर्ड किया था। जैसे मैं आपको बताता हूँ, hash hash zero zero two hash dial करें और जियो से मैंने जियो को फॉरवर्ड किया था तो जियो पर मैं क्लिक करूँगा। देखिए कॉल फॉरवर्डिंग सक्सेसफुली इरेज्ड। तो इसकी हेल्प से आप किसी को भी किसी भी नंबर को दूसरे पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आपके लिए ये बहुत ही बेनिफिट देने वाला है। इसके द्वारा आपका अगर मोबाइल डिस्चार्ज हो जाता है, एक बड़ा वाला मोबाइल, तो उसकी कॉल को छोटे मोबाइल पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ऐसे भी उपयोगी है। तो आशा करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो दूसरों में शेयर करें। Thank you for watching और सबसे सब्सक्राइब करना ना भूलें।